टाइम टेबल क्या होना चाहिए? सोने का टाइम फिक्स होना चाहिए, उठने का टाइम फिक्स होना चाहिए, खाना खाने का टाइम फिक्स होना चाहिए। इसके अलावा बाकी पूरे टाइम आप क्या करोगे? पढ़ाई करो और थोड़ी देर खेलो। समझ में आ गया? बस यही आपका रूटीन होना चाहिए। आपको फिक्स करना है आपके सोने का टाइम, आपके उठने का टाइम और आपके खाने का टाइम। ये तीन चीजों को आपको क्या करना है? फिक्स करना है। क्यों? देखो जरा, अब जैसे हमारा सोने का टाइम हुआ, उठने का टाइम हुआ, खाने का टाइम हुआ, इसको कंट्रोल करता है हमारा लिम्बिक सिस्टम। कौन कंट्रोल करता है? Limbic system. 2016 का नोबेल प्राइज जो है वो लिम्बिक सिस्टम के ऊपर ही मिला है। आप इस बात को बहुत अच्छे से समझना। तो यदि आप अपने सोने का टाइम, उठने का टाइम और सोना जो है खाने का टाइम फिक्स करते हो तो आपका ब्रेन भी अच्छे से काम करता है। क्यों? क्योंकि जो पार्ट इसको कंट्रोल करता है, डे नाइट रिदम को कंट्रोल करता है, वही पार्ट इमोशंस को और मेमोरी को भी कंट्रोल करता है। तो यदि आप अपने इसको रूटीन को बहुत ज्यादा फ्लक्चुएट करोगे तो इमोशंस भी आपके बहुत ज्यादा फ्लक्चुएट करेंगे, आपकी मेमोरी भी बहुत ज्यादा फ्लक्चुएट करेगी। क्लियर हो गया? और एक चीज याद रखना कि इस बात को समझ लो कि बैकलॉग यदि आता है तो हमेशा करंट से स्टार्ट करो, पुराना भूल जाओ, सब कवर हो जाएगा। याद रखना, सब आराम से कवर हो जाएगा। तीसरी चीज देखो, हम हर चीज अच्छे से पढ़ेंगे। क्लियर है? आपको पता भी होगा शायद इस साल हो सकता है 2024 का जो नीट है वो हो सकता है NMC कंडक्ट करवाए। समझ में आ गया? और ज्यादातर लोग इसमें गैस कर रहे हैं कि पेपर अच्छा आएगा, जो कि हो सकता आएगा। तो आप मुझे बताओ, हम क्रैश कोर्स की तरह खत्म करें या फिर आप मुझे बताओ बिल्कुल एक एक पॉइंट को अच्छे से समझ समझ के खत्म करें। और यदि हम समझ समझ के खत्म करेंगे तो टाइम तो लगेगा। हाँ, और ऐसा तो है नहीं है कि जैसे मान लो चार साल में या पांच साल में सिलेबस कंप्लीट होगा। भाई मैं तीसरी बार यकीन टू में पढ़ा रहा हूं और कम से कम आप ये समझो अभी तक मैं पचास से ज्यादा ड्रॉपर्स के बैच पढ़ा चुका हूं। समझ में आ गया? पचास से ज्यादा ड्रॉपर्स के बैच पढ़ा चुका हूं। ऑफलाइन में तो पंद्रह सोलह लेक्चर में भी सेल जाता है और उसके बावजूद टाइम से पहले सिलेबस कंप्लीट हो जाता है, क्योंकि सेल में मैं हर चैप्टर के बहुत सारी चीजों को कवर करता हूं, बेसिक बेसिक चीजों को कवर करता हूं, उससे फाउंडेशन स्ट्रांग होता है। ये फाउंडेशन है, यदि फाउंडेशन को आप यदि जल्दी जल्दी करोगे तो याद रखना बड़ी बिल्डिंग नहीं बनेगी, फाउंडेशन कच्चा रह जाएगा तो बिल्डिंग गिर जाएगी। तो इसीलिए हमको अच्छे से करना है। दूसरी तरफ मैं एक घंटे में भी करा सकता हूं, समझ में आ गया, मैं अक्टूबर तक सिलेबस खत्म भी करा सकता हूं क्रैश कोर्स की तरह पढ़ाते हुए। बहुत सारे क्रैश कोर्स मैंने पढ़ाए हुए हैं। तो इसलिए आपको ये बात बहुत अच्छे से समझनी पड़ेगी कि हम ईयर लॉन्ग पढ़ रहे हैं, ना कि क्रैश कोर्स। समझ में आ गया? क्रैश कोर्स में क्रैश ही होते हैं और ईयर लॉन्ग में आपको एक एक चीज अच्छे से समझ समझ के, एक एक चीज समझ समझ के, लिख लिख के, प्रैक्टिस कर कर के पढ़नी है। समझ में आ गया? तभी आपके एक साल के ड्रॉप का जो ड्रॉप लेना है वो वर्थ इट होगा, अदरवाइज वो वेस्ट हो जाएगा। समझ में आ गया? तो मुझे बताओ जरा, अब हम किसकी बात कर रहे हैं? सेल वॉल की। और मुझे लगता है कि 2024 में सेल वॉल से एक क्वेश्चन जरूर होगा।
समझ में आ गया? एक क्वेश्चन किसके ऊपर हो सकता है? सेल वॉल के ऊपर जरूर हो सकता है। में पढ़ेंगे, स्ट्रक्चर समझ समझ के पढ़ेंगे। समझ में आ गया? बायोमोलिक्यूल का पार्ट भी यूज करके पढ़ेंगे। क्लियर हो गया? उन चीजों को यदि मैं हटाते जाऊं तो बहुत जल्दी खत्म हो जाएगा, लेकिन फिर उससे आउटपुट नहीं आएगा, याद रखना। समझ में आ गया? आउटपुट लेकर आना है, रैंक लेकर आना है, अच्छे मार्क्स लाना है। और मुझे बताओ, आप देख रहे हो कि इस साल जिसके 610 615 आए वो भी डिप्रेशन में, टेंशन में कि यार कॉलेज मिलेगा कि नहीं मिलेगा। तो आप मुझे बताओ, क्या यूं ही 500 550 नंबर लाके काम चल जाएगा? बताओ जरा, क्या नंबर लाके काम चल जाएगा? नहीं चलेगा। उसके लिए आपको एक एक एलिमेंट्री डिटेल को समझ समझ के पढ़ना होगा और वो आराम से आपके दिमाग में जाएगी। इस बात को समझ लो। क्लियर हो गया? वरना आप एक बात समझो, मैं तो और अच्छा है मैं अक्टूबर में सिलेबस खत्म कर दूं और बढ़िया घूमने चला जाऊं। ठीक है, वैसे भी 2-3 साल हो गए घूमने गया नहीं हूं। ठीक है, तो बढ़िया से अच्छे से घूमने चले जाऊं, स्विट्जरलैंड वगैरह घूमने चला जाऊं। क्लियर है? तो आप मुझे बताओ जरा, ये करूं या आपके साथ आखिरी तक मेहनत करूं? आपको मालूम है नीट के एक दिन पहले तक भी मैंने क्लास ली है। समझ में आ गया? मैंने क्लास ली है, मैंने सारी छुट्टियां जो है केवल आपकी तैयारी के लिए लगाई है। तो आपको यह सोचना है कि आपको कैसे पढ़ना है, आपको भी सब कुछ सेक्रीफाइस करना पड़ेगा। क्लियर है?